नमस्ते, मैं हूँ DeeptiGajjar. पुस्तक का नाम है उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद। लेखक है राधेश्याम प्रगल्भ। कलम के सिपाही। मुंशी प्रेमचंद हिंदी के युग प्रवर्तक उपन्यासकार थे। उन्होंने हिंदी उपन्यास को तिलिस्मी और अय्यारी के जंगल से निकाला। अपनी कहानियों और उपन्यासों के माध्यम से सामाजिक, राजनीतिक चेतना फूकी। समाज में प्रचलित कुप्रथाओं, रूढ़ियों तथा अंग्रेज शासन की दमन नीति पर कसकर प्रहार किया। समाज के ढोंगी ठेकेदारों का पर्दाफाश किया। मजदूर किसानों की हिमायत की। ग्राम्य जगत का जीता जागता चित्र उपस्थित किया। और सबसे बड़ी बात तो यह कि उनकी भाषा शैली का कोई मुकाबला ही नहीं। इन्हीं सब विशेषताओं के कारण संसार ने उनकी लेखनी का लोहा माना और एक स्वर में उन्हें उपन्यास सम्राट कहा। प्रस्तुत पुस्तक में मुंशी जी के जीवन और साहित्य की अत्यंत सहज सरल भाषा में जानकारी दी गई है। लेखक है लोकप्रिय बाल साहित्यकार श्री राधेश्याम प्रगल्भ। नारायण बड़ोदिया के चित्रों से पुस्तक और भी उपयोगी बन गई है। सुभाष जैन। प्रकरण पहला, उपन्यास सम्राट। रविवार का दिन, शाम का समय। रमेश और नीता अपने पिता को घेर कर बैठे थे। पड़ोस के चुन्नू मुन्नू भी आ गए थे। हरीश बाबू की हर रविवार की शाम बच्चों के साथ ही बीतती थी। रमेश उनका लाडला बेटा था। नीता थी लाडली बिटिया। हर रविवार को वह उन्हें किस्से कहानी सुनाते थे। आज भी वही सिलसिला था। हरीश बाबू ने प्रश्न किया, सम्राट किसे कहते हैं? बहुत बड़े राजा को, रमेश ने उत्तर दिया। हाँ, उस राजा को जिसका राज्य दूर दूर तक फैला हो। अच्छा, किसी सम्राट का नाम तो बताओ। सम्राट अशोक, नीता बोली। चंद्रगुप्त, चुन्नू ने कहा। अकबर महान, रमेश बोला। हरीश जी बच्चों के जवाब से खुश हुए। बोले, शाबाश, तुम लोग तो बहुत चतुर हो। इन तीनों राजाओं का राज्य बहुत विशाल था, इसीलिए इन्हें सम्राट कहा जाता है। संसार में और भी कई सम्राट हुए हैं। सिकंदर महान, रमेश बीच में ही बोल पड़ा। नेपोलियन बोनापार्ट, नीता भी नहीं चूकी। ठीक है, हरीश बाबू ने कहा। फिर बोले, हमारे देश में हमारे ही युग में एक महान व्यक्ति हुआ। उसके पास दो बीघा जमीन भी नहीं थी, पर संसार उसे सम्राट कहता है। क्या तुम उसका नाम बता सकते हो? सभी बच्चे चुप। कुछ क्षण सभी सोचते रहे। रमेश ने अक्कल दौड़ाई, बोला, गांधी जी। नहीं भाई, उन्हें सम्राट नहीं, महात्मा कहा जाता है। रमेश बोला, तब आप ही बताइए। हरीश बाबू ने बताया, उनका नाम है मुंशी प्रेमचंद।
सारा संसार उनको उपन्यास सम्राट कहता है। संसार में एक से बढ़कर एक कवि और लेखक हुए हैं, पर किसी को भी सम्राट नहीं कहा जाता। प्रेमचंद जी के उपन्यास का साम्राज्य बहुत बड़ा है, इसीलिए उन्हें उपन्यास सम्राट कहते हैं। नीता ने पूछा, उपन्यास क्या होता है पिताजी? हरीश बाबू ने बताया, साहित्य के मोटे तौर पर दो रूप होते हैं, पद्य और गद्य। पद्य में तुक का मिलना जरूरी होता है। कविताएं अक्सर पद्य में लिखी जाती है। मीरा और सूरदास के पद, कबीर और रहीम के दोहे पद्य के ही रूप है। इन सब में पंक्ति के अंत में तुक मिलती है। पहले कविता के लिए यह एक जरूरी शर्त थी, अब नहीं। अब हिंदी में बिना तुक वाली कविताएं भी लिखी जा रही है। उनमें तुक नहीं, लय होती है। हम लोग आपस में जो बातचीत करते हैं वह गद्य में होती है। खत गद्य में लिखा जाता है। निबंध, लेख, नाटक, अखबार की खबरें, कहानी और उपन्यास भी गद्य के ही रूप है। कहानी में केवल किसी एक घटना का वर्णन होता है। उपन्यास का क्षेत्र विस्तृत होता है, उसमें बहुत सी घटनाएं होती है। कहानी लिखने वाला कहानीकार और उपन्यास का लेखक उपन्यासकार कहलाता है। हिंदी के गद्य साहित्य में मुंशी प्रेमचंद का स्थान बहुत ऊंचा है। उन्होंने सैकड़ों कहानियाँ लिखी, कई उपन्यास लिखे। उनका गोदान उपन्यास हिंदी का बेजोड़ उपन्यास है। प्रेमचंद की गिनती संसार के सर्वश्रेष्ठ उपन्यासकारों में की जाती है। सारा संसार उनकी लेखनी का लोहा मानता है। विश्व की अनेक भाषाओं में उनके उपन्यास छप चुके हैं। हिंदी वाले तभी तो उन्हें उपन्यास सम्राट कहते हैं। रूस में भी एक प्रसिद्ध उपन्यासकार हुए हैं, मैक्सिम गोर्की। रूस के लोग उन्हें रूस के प्रेमचंद कहते हैं। इसी प्रकार भारतवासी प्रेमचंद को हिंदी के गोर्की कहते हैं। सभी बच्चे हरीश बाबू की बातें बड़े ध्यान से सुन रहे थे। उन्होंने आगे बताया, और आश्चर्य की बात तो एक है, मुंशी प्रेमचंद शुरू से ही हिंदी के लेखक नहीं थे, वह उर्दू में लिखा करते थे। काफ़ी बाद में उन्होंने हिंदी में लिखना शुरू किया और ऐसा लिखा, इतना लिखा कि लोग दांतों तले उंगली दबाकर रह गए। इतना कहकर हरीश बाबू बोले, अब काफ़ी समय हो गया है, कल शाम को इसी समय मुंशी जी के बारे में कुछ और बातें बताऊंगा। सभी बच्चे खुशी से उछल पड़े। प्रकरण दूसरा, नवाब का बचपन। हरीश बाबू दफ्तर से रोज की तरह संध्या पाँच बजे लौटे। कुछ क्षण में बच्चे उनके पास आकर बैठ गए। हरीश बाबू को समझते देर न लगी कि बच्चे क्या चाहते थे। उन्होंने कहना शुरू किया, हर आदमी अपने बचपन में नवाब होता है, न कोई फिक्र न फाका।
खेलना कूदना और मस्त रहना, बस ऐसे ही बचपन के दिन हवा हो जाते हैं। मुंशी प्रेमचंद का तो बचपन का नाम ही नवाब था। यह नाम उनके ताऊ का दिया हुआ था। वह बहुत गोरे थे, इसीलिए पिता ने उनका नाम धनपत रखा था। प्रेमचंद के नाम से तो वह बहुत बाद में जाने गए। प्रेमचंद का जन्म 31 जुलाई 1880 को लम्ही गांव में हुआ था। लम्ही लखनऊ से आजमगढ़ जाने वाली सड़क पर है। नवाब के पिता का नाम मुंशी अजायब लाल था। वह डाक मुंशी थे। शहर से डाक लाना और गांव में बांटना यह उनका रोज़ का काम था। अजायब लाल एक नेक इंसान थे। उनके काम की बहुत तारीफ थी। उनका चाल चलन भी बहुत अच्छा था। इसी कारण उनके अफसर उनसे बहुत खुश रहते थे। नवाब की माता का नाम आनंदी देवी था। वह बड़ी रूपवती और गुणवती थी। पढ़ी लिखी न थी, पर घर के कामकाज में बहुत निपुण थी। नवाब की केवल एक बहन थी, सुग्गी। वह उनसे बड़ी थी। नवाब अपने माता पिता के अकेले बेटे थे, इसीलिए उनकी माँ उन्हें बहुत प्यार करती थी। उन्हें जरा कुछ हो जाता तो टोने टोटके करने लगती। हर समय नवाब की नज़र गुजर से बचाती रहती। नवाब आठ वर्ष के हो गए। पढ़ाई शुरू हुई। अरबी फारसी पढ़ने लगे। पढ़ने के लिए नवाब को गांव से दो तीन किलोमीटर दूर जाना पड़ता। वहाँ एक मौलवी का मकतब था। मौलवी साहब पेशे से दर्जी थे। शौक के लिए मकतब भी चलाते थे। नवाब के एक चचेरे भाई थे, उनका नाम हलधर था। वह भी मौलवी साहब से पढ़ते थे। दोनों भाई सुबह को घर से बासी रोटी खाकर चलते, दोपहर के लिए चबेना ले जाते। नवाब और हलधर दोनों ही अव्वल दर्जे के शरारती थे। नवाब एक कदम और आगे। दोनों ही अक्सर मकतब से गायब रहते। स्वयं मुंशी प्रेमचंद ने इस बारे में लिखा है, मौलवी साहब के यहाँ कोई हाजिरी का रजिस्टर तो था नहीं, न ही गैर हाजिरी का जुर्माना देना पड़ता था। फिर डर किस बात का? कभी तो थाने के सामने सिपाहियों की कवायद देखते, कभी किसी भालू या बंदर नचाने वाले मदारी के पीछे पीछे घूमने में दिन काट देते, कभी रेलवे स्टेशन की ओर निकल जाते और गाड़ियों की बहार देखते। गाड़ियों के समय का जितना ज्ञान हमको था उतना शायद टाइम टेबल को भी नहीं था। इस तरह नवाब के बचपन के दिन तेज़ी से बीत रहे थे। गर्मी आई तो आम के बाग में गुजार दी। कभी कच्चे आम खाए गए, कभी आमों को भून कर पन्ना बनाया गया। जाड़े के दिनों में दोनों भाई कोल्हू पर बहुत जाते।
गरम गुड़ खाते और मस्त रहते। गुड़ तो मुझे भी अच्छा लगता है पिताजी, रमेश बोल पड़ा। हरीश बाबू ने कहा, थोड़ा बहुत गुड़ तो सभी को भाता है, पर नवाब गुड़ के विशेष प्रेमी थे। श्री कृष्ण को जिस प्रकार माखन बहुत प्रिय था, नवाब को गुड़। नवाब ने भी बचपन में गुड़ चुरा चुरा कर खाया था। एक बार उनकी खूब ताल बैठी। माँ गई थी अपने मायके। परीक्षा की वजह से नवाब लम्ही में ही रह गए थे। फिर क्या था, तीन महीने में चालीस पचास किलो गुड़ नवाब के पेट में दाखिल हो गया। शायद ही कोई ऐसा आदमी हो जिसने कभी चोरी न की हो। बचपन में तो यह भूल जाने अनजाने हर एक से हो जाती है। अनेक महापुरुषों ने अपनी बचपन की चोरी का जिक्र किया है। प्रेमचंद भी इससे नहीं बच पाए। एक बार उन्होंने घर से एक रुपया चुराया। हलधर की भी इसमें सलाह थी। दोनों ने मेला देखने की योजना बनाई। हलधर तो जा नहीं सके, मौलवी साहब ने छुट्टी नहीं दी। नवाब को छुट्टी मिल गई, वह मेले चले गए। छुट्टी मिलने पर हलधर को भी वहीं पहुंचना था। इसी बीच घर पर चोरी का राज खुल गया। हलधर को घर जाना पड़ा। बहुत मार पड़ी। नवाब घर पहुंचे तो स्थिति देखकर घबराए। मार तो नहीं पड़ी, पर डांट खूब लगी। उस दिन से कभी चोरी न करने का फैसला किया और फिर कभी चोरी की भी नहीं। चोरी करना बुरी बात है, पर ना समझी में जो गलती हो जाती है वह माफ़ हो जाती है। माफ़ी तब नहीं मिलती जब गलती को दोहराया जाए, तब वह अपराध है। किसी विद्वान ने कहा भी है, गलती करना इतना अपराध नहीं जितना गलती को दोहराना। नवाब के दिन हंसी खुशी से बीत रहे थे। अचानक बिजली टूट पड़ी। उनकी माँ का निधन हो गया। नवाब से माँ का प्यार छिन गया। पिता बच्चों को कितना ही प्यार करे, पर वह माँ के प्यार की कमी पूरी नहीं कर सकता। फिर अजायब लाल की तो आए दिन बदली होती रहती थी, आज यहाँ तो कल यहाँ। इसीलिए नवाब को अपनी दादी के पास लम्ही में रहना पड़ता। बिना माँ के बेटे को दादी का बहुत लाड मिला, इसीलिए नवाब को बुरी संगत मिलने में देर न लगी। उन्होंने बीड़ी सिगरेट पीना शुरू कर दिया। तब उनकी उम्र केवल बारह वर्ष की थी। इसी समय नवाब की ज़िंदगी में एक नया मोड़ आया। उन्हें तिलस्मी और अय्यारी के किस्से कहानियाँ पढ़ने का शौक़ लगा। उर्दू में लिखी मोटी मोटी अनेक किताबें पढ़ डाली। एक कहानी खुद भी लिख डाली। जैसे तैसे नवाब ने आठवीं कक्षा पास की। पढ़ने में वह बहुत तेज नहीं थे, हाँ पास ज़रूर हो जाते थे। दरअसल उन्हें बड़ी मुसीबतों में पढ़ना पड़ रहा था। उन्होंने स्वयं लिखा है, पाँव में जूते न थे, देह पर साबुत कपड़े न थे, महंगी अलग।
दस सेर के जौ थे। स्कूल से साढ़े तीन बजे छुट्टी मिलती थी। काशी के क्लिस कॉलेज में पढ़ता था। हेडमास्टर ने फीस माफ़ कर दी थी। इम्तिहान सिर पर था और मैं बाँस के फाटक एक लड़के को पढ़ाने जाता था। जाड़ों के दिन थे। चार बजे पहुँचता था। पढ़ाकर छः बजे छुट्टी पाता। वहाँ से मेरा घर देहात में पाँच मील की दूरी पर था। तेज चलने पर भी आठ बजे से पहले घर न पहुँच पाता। प्रातःकाल आठ ही बजे फिर घर से चलना पड़ता था, नहीं तो वक्त पर स्कूल न पहुँचता। रात को खाना खाकर कुप्पी के सामने पढ़ने बैठता और न जाने कब सो जाता, फिर भी हिम्मत बांधे रहता। इस प्रकार नवाब मुसीबतों से जूझते हुए पढ़ रहे थे। नवाब के पिता ने दूसरी शादी कर ली। नवाब को नई माँ से माँ का सा प्यार नहीं मिला। अब वह और भी दुखी रहने लगे। उन दिनों बाल विवाह का रिवाज था। नवाब की शादी तय हो गई। लड़की नई माँ के पिता ने देखी। बताया गया कि लड़की बहुत सुंदर है, घर भी अच्छा है, पर ऐसा कुछ न निकला। लड़की बहुत कुरूप थी। इस शादी से नवाब के पिता भी बहुत दुखी हुए, पर किया क्या जा सकता था। नवाब दसवीं कक्षा में पढ़ते थे। उसी वर्ष उनके पिता का देहांत हो गया। इससे नवाब के मन को गहरी चोट लगी। साथ ही पढ़ाई में भी बाधा आई। वह उस वर्ष परीक्षा न दे सके। एक साल बाद उन्होंने दसवीं पास की। इसके लिए उन्हें बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ा। पढ़ाई जारी रखने के लिए उन्हें ट्यूशन भी पढ़ना पड़ा। तब कहीं अठारह में वह दसवीं पास कर पाए। प्रकरण तीसरा, नौकरी का सिलसिला। पिता की मृत्यु के बाद मुंशी प्रेमचंद पर परिवार की ज़िम्मेदारी आ गई। नौकरी करना जरूरी हो गया। संयोग की बात, उनकी भेंट चुनार के एक हाई स्कूल के प्रधान अध्यापक से हो गई। उन्होंने प्रेमचंद को अपने स्कूल में अध्यापक रख लिया। वेतन था अट्ठारह रुपये मासिक। मुंशी जी चुनार में अधिक दिन नहीं रहे। उस स्कूल में एक मौलवी भी पढ़ाते थे। विद्यालय के प्रबंधकों ने उनके साथ कुछ ज्यादती की। प्रेमचंद को यह बुरा लगा। उन्होंने मौलवी साहब का पक्ष लिया। इससे विद्यालय के प्रबंधक उनसे भी नाराज़ हो गए। मौलवी साहब निकाल दिए गए। मुंशी जी को भी नौकरी छोड़नी पड़ी। मुंशी जी चुनार से इलाहाबाद चले आए। क्लिंज कॉलेज के प्रिंसिपल उनसे बहुत खुश थे। वह उनसे मिले। प्रिंसिपल साहब की सिफारिश पर उन्हें बहराइच में अध्यापक की नौकरी मिल गई। बहराइच में भी मुंशी जी अधिक दिन नहीं रहे। उनकी प्रतापगढ़ के लिए बदली हो गई। प्रतापगढ़ में मुंशी जी की कई साहित्यिक व्यक्तियों से जान पहचान हुई। पढ़ने पढ़ाने के साथ साथ लिखना भी शुरू हुआ। उन्होंने उर्दू में कई कहानियाँ लिखी। वे अखबारों में छपी भी। इस समय मुंशी जी नवाब राय या धनपत राय के नाम से लिखते थे। उनका असली नाम तो धनपत राय ही था। यही नाम सरकारी रजिस्टर में भी लिखा था। अध्यापक के रूप में मुंशी जी की बड़ी प्रशंसा थी। छात्र उनका बहुत आदर करते थे।
अंग्रेजी और उर्दू दोनों विषय वह बहुत अच्छा पढ़ाते थे। कुछ साल बाद मुंशी जी ने स्कूल से दो साल की छुट्टी ली। वह इलाहाबाद पहुँचे। वहाँ टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज में दाखिला लिया। दो साल में ट्रेनिंग पूरी की। उन्होंने परीक्षा में प्रथम श्रेणी प्राप्त की। ट्रेनिंग पूरी कर वह फिर प्रतापगढ़ आ गए। उनका अधिक समय लिखने पढ़ने में ही बीतता। अब वह उर्दू के कहानीकार के रूप में माने जाने लगे थे। इलाहाबाद ट्रेनिंग कॉलेज के प्रिंसिपल प्रेमचंद से बहुत खुश थे। उन्होंने उन्हें इलाहाबाद बुला लिया। अब वह नॉर्मल स्कूल के हेडमास्टर हो गए, पर यहाँ भी वह थोड़े ही दिन रहे। उनका तबादला अध्यापक के रूप में कानपुर के लिए कर दिया गया। कानपुर में मुंशी जी की भेंट मुंशी दयानारायण निगम से हुई। दोनों पक्के मित्र बन गए। बाद में दयानारायण ने जमाना अखबार निकाला। मुंशी जी इस अखबार में कुछ न कुछ बराबर लिखते रहे। कानपुर का जीवन मुंशी जी को बहुत अच्छा लगा। प्रतिदिन साहित्यिक गोष्ठी होती, हंसी मजाक चलता, चुटकुलों और किस्से कहानियों का दौर चलता। राजनीतिक मामलों पर भी बहस होती। यह वह समय था जब देश में राष्ट्रीय चेतना आ रही थी। इन्हीं दिनों मुंशी जी की पत्नी का देहांत हो गया। कुछ समय बाद उन्होंने मुंशी दयानारायण की सलाह मानी। एक बाल विधवा शिवरानी देवी से विवाह कर लिया। शिवरानी देवी ने मुंशी जी की बड़ी सेवा की, पग पग पर उचित सलाह और सहयोग दिया। सन 1910 में मुंशी धनपत राय का तबादला महोबा को कर दिया गया। उनकी तरक्की हुई थी। वेतन चालीस रुपये से साठ रुपये हो गया था। अब वह स्कूलों के सब इंस्पेक्टर बना दिए गए थे। सब ठीक था, पर एक कष्ट था। नौकरी घूमने फिरने की हो गई थी। मास्टरी में जगह जगह दौड़ना नहीं पड़ता था। साथ ही लिखने पढ़ने का भी खूब अवसर मिलता था। अब वह बात नहीं रही, आज यहाँ तो कल वहाँ। खैर, मुंशी जी महोबा चले गए। मुंशी जी राष्ट्रीय विचार के व्यक्ति थे। वह जहाँ भी मुआयने पर जाते स्नेह का व्यवहार करते। उन दिनों सब इंस्पेक्टर का बड़ा रौब था। गांव का गांव उनकी सेवा के लिए दौड़ पड़ता। अध्यापक भेंट लेकर आते, पर मुंशी जी इन सब चीज़ों से दूर थे। वह अपने साथ रावटी ले जाते थे, उसी में रहते थे। खाने पीने का प्रबंध खुद का ही रखते थे। वह गांव वालों को तनिक भी कष्ट नहीं देते थे। अध्यापकों को जरा भी परेशान नहीं करते थे। कुछ निरीक्षक झूठे मुआयने दिया करते थे। मुंशी जी ने कभी ऐसा नहीं किया। उन्होंने सरकार की कभी झूठी तारीफ नहीं की। विद्यालयों की दशा अच्छी नहीं थी, उन्होंने अपने मुआयनों में इसको कभी नहीं छिपाया। उन्होंने एक मुआयने में लिखा, एक पेड़ के नीचे जिसके इधर उधर कूड़ा करकट पड़ा हुआ है और जहाँ शायद वर्षों से झाड़ू नहीं दी गई है, एक फटे पुराने टाट पर बीस पच्चीस लड़के बैठे ऊँध रहे हैं। सामने एक टूटी हुई कुर्सी और पुरानी मेज है, उस पर जनाब मास्टर साहब बैठे हुए हैं। लड़के झूम झूम कर पहाड़े रट रहे हैं। शायद किसी के बदन पर साबित कुर्ता न होगा। धोती जांघ से ऊपर बंधी हुई, टोपी मैली कुचली, शक्लें भूखी, चेहरे बुझे हुए। यह आर्यावर्त का मदरसा है, जहाँ किसी जमाने में तक्षशिला और नालंदा के विद्यापीठ थे। यह है उस समय के भारतीय विद्यालय का चित्र। यह दशा देख मुंशी प्रेमचंद को बहुत दुख हुआ। उन्होंने अखबार में एक लेख भी लिखा, शीर्षक था संयुक्त प्रांत में प्रारंभिक शिक्षा। लेख में उन्होंने दो टूक बात कही, बिना किसी डर के, बिना किसी लाग लपेट के। वह तो एक सब इंस्पेक्टर मात्र थे। उन्होंने अपने लेख में डायरेक्टर तक को नहीं बख्शा। उन्होंने लिखा, कुछ तो रुपयों की कमी है और कुछ बेजा खर्च। कभी कभी सरकार ने दो चार लाख ज़्यादा दिया भी तो वह इंस्पेक्टरों और डायरेक्टरों और मैं और तू के बाट बटखरे में पड़ जाता है और अध्यापक ज्यों का त्यों भूखा रह जाता है। दुर्भाग्य से सरकार का ख्याल है कि मुआयना ज़्यादा होना चाहिए, तालीम हो या नहीं। मुआयने पर रुपया खर्च किया जाता है, तालीम की खबर नहीं ली जाती। गवर्नमेंट कब यह समझेगी कि मुआयना कभी तालीम की जगह नहीं ले सकता। जाहिर है कि मुंशी प्रेमचंद का शिक्षा के प्रति बहुत लगाव था। विद्यालयों और शिक्षकों की दशा खराब थी। मुंशी जी को इसका दुख था। उन्होंने सरकार की खूब आलोचना की। मुंशी जी अस्वस्थ रहने लगे थे। हमीरपुर में वह पेचिश के रोगी हो गए। उन्होंने दो बार बिना वेतन की छुट्टी ली, इलाज कराया, कोई विशेष लाभ नहीं हुआ। नौकरी छोड़नी चाहिए, पर अभी घर की स्थिति अच्छी नहीं थी। उनका बस्ती के लिए तबादला हो गया, पर नौकरी अभी भी भागदौड़ की ही रही, वही मुआयने की। मुंशी जी अध्यापक के पद पर ही कार्य करना पसंद करते थे। उनका स्वास्थ्य भी उन्हें इसके लिए मजबूर कर रहा था। आखिर इस संबंध में वह डायरेक्टर से मिले। वह झुंझलाया, पर उसने उनकी बात मान ली। उसने उन्हें बस्ती में ही अध्यापक के पद पर भेज दिया। जगह नहीं बदली, जलवायु वही रही। हाँ, काम अवश्य बदल गया। भाग दौड़ की जिंदगी से तो छुटकारा मिला। नौकरी करते हुए मुंशी प्रेमचंद ने अपनी योग्यता भी बढ़ाई। उन्होंने इंटर की परीक्षा पास की, फिर कुछ समय बाद बीए भी कर लिया। उनका विचार था कि लिटरेरी आदमी को बीए तो होना ही चाहिए। वह एमए भी करना चाहते थे। उन्होंने पुस्तकें खरीद ली, पर परीक्षा नहीं दी। इसका एक कारण था, इन्हीं दिनों गांधी जी ने आज़ादी की लड़ाई छेड़ रखी थी। प्रेमचंद जी पर गांधी जी के विचारों का प्रभाव पड़ा। वह अंग्रेजों की नौकरी को गुलामी समझने लगे। एक बार का जिक्र है, मुंशी जी के स्कूल का मुआयना था।
इंस्पेक्टर अपनी गाड़ी में बैठकर उनके घर के सामने से निकला। मुंशी जी बरामदे में बैठे कुछ लिख रहे थे। इंस्पेक्टर को बुरा लगा। मुंशी जी उसे देखकर खड़े क्यों नहीं हुए? उन्होंने उसे प्रणाम क्यों नहीं किया? उसने गाड़ी रोक दी। मुंशी जी के पास आया, बोला, बड़े मगरूर हो, तुम्हारा अफसर दरवाजे से होकर निकल जाता है, उठकर सलाम भी नहीं करते। मुंशी जी ने उत्तर दिया, मैं जब स्कूल जाता हूँ तब नौकर हूँ, बाद में मैं भी अपने घर का बादशाह हूँ। इंस्पेक्टर खिसिया कर चला गया। मुंशी जी ने उस पर मानहानि का मुकदमा चलाने की सोची। मित्रों के मना करने पर इरादा बदल दिया। ऐसी घटनाएँ आए दिन होती रहती थी, इसीलिए वह खींच उठे थे। स्वाभिमान जो था उनमें, इसीलिए मुंशी जी देश की गिरी हुई दशा से चिंतित थे। वह अपने उपन्यासों और कहानियों में अंग्रेज़ों की दमन नीति पर प्रहार करने लगे थे। मजदूर और किसानों का पक्ष लेते थे। उनके इस मार्ग में नौकरी बाधा थी, इसीलिए वह नौकरी छोड़ देना चाहते थे। वह एक प्रेस लगाना चाहते थे, साथ ही एक अखबार भी निकालना चाहते थे। ऐसा करने से उन्हें जमकर लिखने का और खुलकर कहने का अवसर मिलता, पर स्थितियाँ अभी अनुकूल नहीं थी, इसीलिए नौकरी का सिलसिला जारी रहा। प्रकरण चौथा, नवाब राय से प्रेमचंद। हरीश बाबू ने बच्चों को बतलाया, नवाब राय, धनपत राय और प्रेमचंद तीन व्यक्ति नहीं थे। ये नाम मुंशी प्रेमचंद ही के थे। नवाब राय उनका बचपन का नाम था। उर्दू में उन्होंने इसी नाम से लिखना शुरू किया था। उनकी अनेक उर्दू कहानियाँ, कुछ उपन्यास इसी नाम से प्रकाशित हुए थे। सरकारी रजिस्टरों में उनका नाम धनपत राय श्रीवास्तव लिखा था। मास्टरी और सब इंस्पेक्टरी भी उन्होंने इसी नाम से की। कभी-कभी इस नाम से उर्दू में कुछ लिखा भी। हिंदी में उन्होंने इस नाम से कुछ नहीं लिखा। हिंदी साहित्य ने उन्हें प्रेमचंद के नाम ही से जाना। संसार में प्रसिद्ध भी वह इसी नाम से हुए। मुंशी जी का नाम प्रेमचंद कब रखा गया, क्यों रखा गया, इसकी भी अपनी कहानी है। तब धनपत राय सब इंस्पेक्टर थे। हमीरपुर उनका मुख्य कार्यालय था। वह हमीरपुर से मुआयना करने के लिए कुल पहाड़ नामक कस्बे में गए हुए थे। यह अपनी रावटी में बैठे थे। तभी कलेक्टर साहब का बुलावा आया। मुंशी जी का माथा ठनका। कलेक्टर ने उन्हें क्यों याद किया है? जरूर किसी ने कोई शिकायत की होगी, नहीं तो अंग्रेज कलेक्टर उन्हें क्यों बुलाता। खैर, वह बैलगाड़ी में बैठ कलेक्टर से मिलने चल दिए। मुंशी प्रेमचंद ने कलेक्टर के सामने सोजे वतन की एक प्रति रखी देखी। सोजे वतन मुंशी जी की उर्दू कहानियों का संग्रह था। उसमें सारी कहानियाँ देश प्रेम पर आधारित थी। उनमें अंग्रेजी की दमन नीति पर चोट की गई थी। उस संग्रह की एक कहानी पर खुफिया विभाग को बहुत ऐतराज़ था। मुंशी प्रेमचंद स्थिति को समझ गए। वह स्थिति का सामना करने को तैयार थे।
कलेक्टर ने मुंशी जी से पूछा, यह पुस्तक तुमने लिखी है? मुंशी जी ने कहा, जी हाँ। इसके बाद कलेक्टर ने उनसे हर एक कहानी का आशय पूछा। मुंशी जी ने उसे प्रत्येक कहानी का सार अंग्रेजी में बता दिया। अंग्रेज कलेक्टर बिगड़ उठा, बोला, अपने भाग्य को सराहो कि अंग्रेज हुकूमत में हो। मुगलों की हुकूमत होती तो तुम्हारे हाथ कटवा दिए जाते। कुछ देर रुककर फिर बोला, तुमने अंग्रेज सरकार का अपमान किया है। मुंशी प्रेमचंद चुप रहे, उसकी किसी बात का उत्तर नहीं दिया। अंत में कलेक्टर ने आज्ञा दी, सोजे वतन की सारी प्रतियाँ सरकार के हवाले कर दो, आगे से बिना हमारी इजाज़त के कुछ भी नहीं लिखोगे। मुंशी जी लौट आए। जमाना कार्यालय से सोजे वतन की बची हुई प्रतियाँ मंगवा ली। वे प्रतियाँ कलेक्टर के पास पहुँचा दी गई। मुंशी प्रेमचंद ने समझा था कि मामला निपट गया, पर बात ऐसी न थी। कलेक्टर ने मुंशी जी के बारे में और जानकारी चाही। उसने जिले के अन्य अधिकारियों से पूछताछ की। पुलिस कप्तान मुंशी जी की बहुत खतरनाक आदमी समझता था। उसका विचार था कि उन्हें सजा मिलनी चाहिए, पर डिप्टी इंस्पेक्टर मुंशी जी से खुश थे। उनकी कोशिश से मामला दब गया। मुंशी प्रेमचंद को न तो नौकरी से निकाला गया, न कोई सजा दी गई। हाँ, अब उनके लेखन पर बंदिश तो लग ही गई थी। इस समय तक मुंशी जी नवाब राय के नाम से ही लिखते रहे थे। आगे इस नाम से लिखने के लिए कलेक्टर की आज्ञा लेना जरूरी था, इसलिए सोचा गया कि किसी और नाम से लिखा जाए। नाम क्या रखा जाए? मुंशी दयानारायण ने प्रेमचंद नाम का सुझाव दिया। मुंशी जी को नाम अच्छा लगा। उन्होंने दयानारायण को लिखा, प्रेमचंद अच्छा नाम है, मुझे भी पसंद है। मुंशी जी को एक बात का दुख अवश्य था, अब तक नवाब राय और धनपत राय को जो ख्याति मिली थी वह बेकार गई, पर नाम तो बदलना ही था। इस प्रकार सन 1910 के अक्टूबर-नवंबर में मुंशी जी नवाब राय से प्रेमचंद बन गए। प्रेमचंद के नाम से उनकी पहली कहानी बड़े घर की बेटी प्रकाशित हुई। प्रकरण पांचवा, हंस मोती चुगता है। हरीश बाबू ने कहा, मुंशी प्रेमचंद सरकारी नौकरी से ऊब चुके थे। वह किसी अखबार में काम करना चाहते थे। इस बारे में उन्होंने कई बार मुंशी दयानारायण निगम की लिखा भी, पर ऐसा सुयोग नहीं बन पाया। मुंशी जी की दूसरी इच्छा प्रेस खोलने की थी। कई बार कोशिश की, पर बात बनी नहीं। आखिर उन्होंने अपने इस इरादे को पूरा किया। बनारस में एक प्रेस खरीद लिया। नौकरी भी चलती रही। प्रेस की देखरेख का काम अपने सौतेले भाई मेहताब राय को सौंप दिया। प्रेस में मुंशी जी और मेहताब राय के अलावा दो व्यक्तियों का पैसा और लगा। एक थे मुंशी जी के बड़े भाई, दूसरे उर्दू के प्रसिद्ध शायर रघुपति सहाय फिराक। फिराक साहब मुंशी जी का बहुत आदर करते थे।
वह उनकी कहानियों, उपन्यासों के बड़े प्रशंसक थे। पहले साल ही प्रेस में घाटा आया। मुंशी जी की चिंताएँ और बढ़ गई। किताबों की आमदनी को प्रेस हजम करने लगा। जी का सारा चैन गया। परेशानी ही परेशानी नजर आने लगी। अब एक ही रास्ता था, प्रेस को बेच दिया जाए, लोगों का रुपया चुका दिया जाए। पर स्थिति दूसरी ही बनी। मेहताब राय प्रेस से अलग हो गए। प्रेस का सारा भार अकेले मुंशी जी पर आ पड़ा। नौकरी करते हुए प्रेस को ठीक से चलाना मुश्किल था। सोचा गया कि नौकरी छोड़ दी जाए। उन्होंने अपनी पत्नी शिवरानी देवी से सलाह ली। शिवरानी देवी ने जी कड़ा करके नौकरी छोड़ देने की सलाह दी। मुंशी जी ने कहा, खूब सोच लो, बड़ी मुसीबतें उठानी पड़ेगी। शिवरानी जी ने अपनी राय नहीं बदली और फैसला ले लिया गया। नौकरी छोड़ दी गई। सरकार की गुलामी से पीछा छूटा। उन दिनों मुंशी जी गोरखपुर में अध्यापक थे। धीरे धीरे प्रेस मुंशी जी के जी का जंजाल बन गया। कभी कागज के लिए दौड़ धूप, कभी कंपोजिटरों की तलाश, कभी मशीन की खराबी और पैसे की तंगी तो हमेशा ही बनी रहती। मुंशी जी दुगने साहस से जुट पड़े। प्रेस के प्रूफ पढ़ते, कहानी उपन्यास भी लिखते। उन्हें अपनी ही प्रेस में छपवाते। कभी कभी उन्हें पार्ट टाइम नौकरी भी करनी पड़ती। यह संघर्ष जारी रहा। कुछ समय बाद उन्होंने हंस नामक मासिक पत्र निकालना शुरू कर दिया। उसमें उनकी कहानियाँ छपती। साहित्यिक, राजनीतिक, सामाजिक विषयों पर लेख छपते। हंस के साथ साथ मुंशी जी ने जागरण अखबार का भी प्रकाशन किया। दोनों ही पत्र अपने युग के प्रसिद्ध और प्रमुख पत्र थे। हंस तो बहुत ही लोकप्रिय था, लेकिन हंस भी मुंशी जी के लिए घाटे का ही सौदा बना रहा। प्रेस ने मुंशी जी को कभी नहीं पनपने दिया। उनके लिए उन्होंने क्या क्या नहीं किया। बनारस छोड़कर बम्बई गए। फिल्म के लिए कहानी लिखकर प्रेस का घाटा पूरा करने के लिए बम्बई की ही घटना है। मुंशी जी को एक दिन प्रसिद्ध कवि नाट्यकार हरिकृष्ण प्रेमी मिले। वह भी उसी मोहल्ले में रहते थे जिसमें मुंशी जी रहते थे। मुंशी जी ने पूछा, आप बम्बई कब आए? अभी कुछ ही दिन हुए, प्रेमी जी ने उत्तर दिया। आप यहाँ किस इरादे से आए हैं? प्रेमी जी बोले, मेरा इरादा प्रेस लगाने का है। यहाँ फिल्म के लिए कुछ लिखकर पैसा कमाना चाहता हूँ। उस पैसों से घर जाकर प्रेस लगाऊंगा। मुंशी जी मुस्कुराए, बोले, और जब प्रेस में घाटा आ जाए तब फिर बम्बई आना उस घाटे को पूरा करने के लिए। प्रेस ही की तरह हंस ने भी मुंशी जी को बड़े कष्ट दिए। फिर भी उन्होंने उसका प्रकाशन बंद नहीं किया। एक बार का जिक्र है, मुंशी जी अस्वस्थ थे। उधर हंस प्रकाशित होना था। उन्हें उसका संपादकीय लिखना था। सुबह से ही संपादकीय लिखने बैठ गए। शिवरानी जी को इससे दुख हुआ। उन्होंने मुंशी जी के हाथ से कलम छीन ली। मुंशी जी ने उनसे कहा।
कंपोजिटर आ जाएँगे, काम रुका होगा, सिर्फ दो पृष्ठ और लिखने हैं, लिखने दो, केवल पाँच मिनट लगेगी। शिवरानी जी बोली, एक सेकंड का समय भी नहीं मिलेगा, उठिए और नाश्ता कीजिए। मुंशी जी ने पहले तो कुछ हिल हुज्जत की, फिर उठना पड़ा। तभी कंपोजिटर ने नीचे से आवाज़ दी, हंस के लिए मैटर दीजिए। प्रेमचंद जी कुछ कह भी न पाए थे कि उनकी पत्नी बोली, चलो एक घंटे में मैटर पहुंचाते हैं। कंपोजिटर चला गया। मुंशी जी ने पत्नी से कहा, तुमने मुझे लिखने नहीं दिया, अब प्रेस में लोग बैठे रहेंगे। शिवरानी जी ने व्यंग करते हुए कहा, तो हंस ऐसा कौन मोती उगल रहा है? प्रेमचंद जी मुस्कुराए, बोले, हंस मोती उगलता नहीं रानी, चुगता है। इतना कहकर मुंशी जी गंभीर हो गए। सच ही तो था, हंस अखबार ने हमेशा मुंशी जी की गाढ़ी कमाई के मोती चुगे। प्रकरण छठा, फिल्म जगत और मुंशी जी। हरीश बाबू ने बच्चों को बताया, सन 1914 की बात है। बम्बई की एक फिल्म कंपनी ने मुंशी प्रेमचंद के उपन्यास सेवा सदन की फिल्म बनाने का प्रस्ताव रखा। अनुबंध हो गया। कंपनी ने इसके लिए मुंशी जी को साढ़े सात सौ रुपये दिए। यह राशि उन दिनों काफ़ी अच्छी रकम थी, पर मुंशी जी तो खर्चों से दबे पड़े थे। उन्होंने इसका जिक्र करते हुए जैनेन्द्र जी को लिखा, एक खुशखबरी यही है कि सेवा सदन का फिल्म हो रहा है, उस पर मुझे साढ़े सात सौ रुपये मिले, लेकिन तंगी में जब कोई रकम हाथ आ जाती है तो वे सारी ज़रूरतें जो मुंह दबाए पड़ी थी एकाएक चीख मारने लगती है। किसी के पास कपड़े नहीं हैं, किसी के पास जूते नहीं हैं, किसी की लड़की की शादी के लिए कुछ देना चाहिए, गरज वह रुपया दो चार दिन में हवा हो जाते हैं। सेवा सदन की कहानी पर हिंदी में तो फिल्म बनी ही, तमिल में भी बनी। तमिल फिल्म हिंदी फिल्म से अच्छी थी। हिंदी फिल्म को बिल्कुल बाजारू बना दिया गया था। मुंशी प्रेमचंद को इससे बहुत दुख हुआ, पर वह कर भी क्या सकते थे। समय बीतता गया। प्रेस, हंस और जागरण में घाटा बरकरार था। अचानक मुंशी जी के सामने फिल्म जगत से फिर एक प्रस्ताव आया। प्रस्ताव बम्बई की एक फिल्म कंपनी अजंता सिनेटोन की ओर से था। वह यह कि मुंशी जी बम्बई में रहे, उनकी कंपनी के लिए कहानी लिखे। एक साल का अनुबंध। कंपनी मुंशी जी को वर्ष भर के लिए आठ हजार रुपये देगी। लिखने पढ़ने की पूरी छूट, जो चाहे लिखे। मुंशी जी की आर्थिक दशा खराब थी ही, सोचा अच्छा मौका है, कर्जे से मुक्ति मिलेगी, एक साल इस दुनिया का भी अनुभव कर ले। मित्रों से सलाह ली, जैनेन्द्र जी को पत्र लिखा, उत्तर न मिला तो दूसरा पत्र लिखा। प्रसाद जी की सलाह है मैं बम्बई न जाऊं, तुम्हारी भी यही राय हो तो नहीं जाऊंगा। जौहरी जी कहते हैं जरूर जाइए।
चीर संगीनी दरिद्रता भी कहती है, चलो, जीवन का यह भी एक अनुभव है। और आखिर बोरिया बिस्तर बाँध मुंशी जी बम्बई पहुँच गए। तारीख थी 31 मई 1934। बम्बई में तीन कमरों का एक मकान किराए पर लिया। खाने की व्यवस्था होटल में रही। लगभग दो महीने बीते, मुंशी जी को घर की याद सताने लगी। मुंशी जी ने शिवरानी देवी को पत्र लिखा। बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था इलाहाबाद में कर दी गई। शिवरानी जी भी बम्बई पहुँच गई। साथ में लड़की और केवता भी। मुंशी प्रेमचंद के लिए यह एक बिल्कुल नई दुनिया थी। वह बम्बई में सुखी नहीं थे। फिल्म कंपनी सनसनीखेज कहानी चाहती थी। वह देश की मौजूदा समस्याओं पर कहानी देना चाहते थे। आखिर मुंशी जी को समझौता करना पड़ा। जहाँ तक उनके मन ने स्वीकार किया, उन्होंने कंपनी की इच्छा पूरी की। उन्होंने इस बारे में लिखा भी है, ज़िंदगी में समझौता करना ही पड़ता है। आदर्शवाद महँगी चीज़ है और कभी-कभी तो उसको दबाना पड़ता है। मजदूर फिल्म की शूटिंग चल रही थी। फिल्म की कहानी का ढांचा कंपनी ने ही तैयार किया था। मुंशी प्रेमचंद ने उसके संवाद लिखे थे। यहाँ वहाँ कुछ सुधार भी कर दिया था। फिल्म की शूटिंग बम्बई की एक मिल में हुई थी। फिल्म में मिल मालिक द्वारा मजदूर पर किए जाने वाले जुल्मों को दिखाया गया था। बम्बई के एक सेठ बम्बई सेंसर बोर्ड के सदस्य थे। उन्होंने फिल्म को पास नहीं होने दिया। कुछ दृश्य निकाल भी दिए गए, फिर भी सेंसर बोर्ड ने उसे पास नहीं किया। इसलिए बम्बई में फिल्म न दिखाई जा सकी। पंजाब के सेंसर बोर्ड ने फिल्म पास कर दी। कुछ दिन फिल्म पंजाब में चली। मजदूरों की भीड़ की भीड़ फिल्म देखने जाने लगी। पंजाब सरकार सहम गई। फिल्म के प्रदर्शन पर रोक लगा दी गई। इस तरह उत्तर प्रदेश में भी फिल्म पास नहीं हो सकी। फिल्म में एक दृश्य था, एक मिल मालिक की कार के सामने एक मजदूर लेट जाता है। दिल्ली में फिल्म चली। उसे देखकर एक मजदूर वास्तव में ही अपने मिल मालिक की कार के सामने लेट गया। नतीजा यह हुआ कि दिल्ली में भी फिल्म पर रोक लगा दी गई। आखिरकार सरकार ने फिल्म का प्रदर्शन सभी जगह बंद कर दिया और यह फिल्म फेल हो गई। मुंशी प्रेमचंद को फिल्म लाइन रास नहीं आई, न ही उन्हें यह लाइन पसंद थी। उन्हें कहानी में डायरेक्टर का दखल देना बिल्कुल पसंद नहीं था, पर लाचारी थी। अनुबंध के अनुसार साल तो पूरा करना ही था। वैसे उन्होंने फिल्म लाइन को छोड़ देने का इरादा कर लिया था। इसी बीच बम्बई फिल्म कंपनी की ओर से एक नया प्रस्ताव आया। वह चाहते थे कि मुंशी जी सुविधा अनुसार चाहे जहाँ रहे, चाहे बनारस में चाहे बम्बई में, बस वर्ष भर में फिल्म कंपनी के लिए दो तीन कहानियाँ दे दिया करें। मुंशी जी ने प्रस्ताव नहीं माना। दरअसल वह फिल्म लाइन से ऊब चुके थे और फिल्म के लिए कुछ भी न लिखने का मन में फैसला कर चुके थे। इसी बीच अजंता सिनेटोन कंपनी बंद हो गई। अनुबंध भी पूरा नहीं हुआ।
मुंशी जी को 2500 रुपये छोड़ने पड़े। वह अनुबंध की अवधि से तीन महीने पूर्व ही बम्बई से चले आए। बम्बई से चलते समय उन्होंने जैनेन्द्र जी को लिखा था, फिल्म में डायरेक्टर सब कुछ है। लेखक कलम का बादशाह क्यों न हो, यहाँ डायरेक्टर की अमलदारी है। उसके राज्य में लेखक की हुकूमत नहीं चल सकती। हुकूमत माने तभी वह रह सकता है। डायरेक्टर जोर से कहता है, हमने व्यवसाय खोला है, धन कमाना हमारी गरज है। जो चीज़ जनता मांगेगी वह हम देंगे। इसका जवाब यही है, अच्छा साहब, हमारा सलाम लीजिए, हम घर जाते हैं। वही मैं कर रहा हूँ। मई के अंत में, मई के महीने में बंदा काशी में उपन्यास लिख रहा होगा। तो क्या मुंशी जी की किसी और कहानी या उपन्यास पर फिल्म नहीं बनी? नीता ने पूछा। हरीश बाबू ने बताया, बनी, पर उनके जीवन काल में नहीं, बाद में। शतरंज के खिलाड़ी, दो बीघा जमीन कहानियों पर फिल्म बनी। दो बैलों की कहानी के आधार पर बनी हीरा मोती फिल्म भी खूब पसंद की गई। गबन और गोदान मुंशी जी के दो बहुत प्रसिद्ध उपन्यास हैं। इन दोनों उपन्यासों पर भी फिल्में बन चुकी है। प्रकरण सातवां, कहानीकार प्रेमचंद। लान में बैठे रमेश और नीता अपने पिता का इंतजार कर रहे थे। कुछ देर बाद ही हरीश बाबू आ गए। आते ही उन्होंने प्रश्न किया, क्यों आज चुन्नू मुन्नू नहीं आए क्या? रमेश बोला, आज वे लोग अपने पिताजी के साथ मैटनी शो देखने गए हैं, आते ही होंगे। तभी चुन्नू और मुन्नू आते दिखाई दिए। हरीश बाबू बोले, अरे आओ भाई, हम तो तुम्हारा ही जिक्र कर रहे थे। कौन सी पिक्चर देखी? शतरंज के खिलाड़ी, चुन्नू ने उत्तर दिया। कैसी लगी? हरीश बाबू ने पूछा। अच्छी थी, मुन्नू ने कहा। जानते हो इस कहानी के मूल लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद, मुन्नू बोला। शाबाश, हरीश बाबू ने उसकी पीठ थपथपाई। इतने में नीता बोली, पिताजी हमारी पुस्तक में भी मुंशी प्रेमचंद की एक कहानी है। कौन सी? ईदगाह। क्या तुम संक्षेप में ईदगाह कहानी को सुना सकती हो? हरीश बाबू ने पूछा। जी हाँ कहकर नीता ने कहानी सुनाई। हामिद एक गरीब लड़का था। उसके माता पिता मर चुके थे। उसकी देखरेख उसकी दादी अमीना करती थी। अमीना उसे बहुत प्यार करती थी। ईद का त्यौहार आया। हामिद के साथी नूरे, मोहसिन, महमूद सब बहुत खुश थे। जाने कब से वे लोग ईद का इंतज़ार कर रहे थे। सबने नए कपड़े पहने, खुशी खुशी ईदगाह की ओर चल दिए। वहाँ ईद का मेला जुड़ा था। उन सभी के पास खूब पैसे थे। हामिद भी मेला देखने गया।
उसकी दादी के पास सिर्फ आठ पैसे थे। घर में खाने को दाना भी नहीं था। दादी ने तीन पैसे हामिद को दे दिए। हामिद के पास सबसे कम पैसे थे, पर वह सबसे ज़्यादा खुश था। मेले में बच्चों ने मिठाइयाँ खाई। हामिद ने अपने मन पर काबू रखा। बेचारे पर तीन पैसे ही तो थे। नूरे, मोहसिन, महमूद सभी ने खिलौने खरीदे। किसी ने भिश्ती, किसी ने वकील। हामिद ने खिलौनों पर एक भी पैसा खर्च नहीं किया। इस पर हामिद ने न कुछ खाया न खरीदा। आखिर सब लोग मेले से लौटने लगे। लौटते समय हामिद को लोहे की चीज़ों की दुकान दिखाई दी। वहाँ दिख गया उसे चिमटा। बस उसे अपनी बूढ़ी दादी का ध्यान हो आया। उसके घर में चिमटा नहीं था। रोटी सेकते समय बेचारी बूढ़ी दादी के हाथ जल जाते थे। उसने तीन पैसे में दादी के लिए चिमटा खरीद लिया। बच्चों ने उसका मजाक उड़ाया, पर उसने चिमटे की तारीफ में अच्छे अच्छे तर्क दिए। सभी लड़के खामोश सोचने लगे, हमने चिमटा क्यों नहीं खरीदा। घर पहुंचने पर हामिद को उसकी दादी ने गले से लगा लिया। उसकी आंखों में खुशी के आंसू उमड़ आए। सभी ने हामिद की बहुत तारीफ की। इतना कहकर नीता चुप हो गई। हरीश बाबू नीता से बहुत खुश हुए। बोले, वाह बेटी, तुम्हें तो पूरी कहानी याद है। अच्छा, यह बताओ कि हामिद कैसा लड़का था? बहुत अच्छा, सभी बच्चे एक स्वर में बोले। कैसे? नीता ने कहा, वह एक समझदार लड़का था। उसे अपने घर की हालत का पता था। उसे अपने मनोरंजन से ज़्यादा अपनी बूढ़ी दादी के कष्टों का ख्याल था। शाबाश नीता, तुम तो बहुत समझदार लड़की हो। कुछ क्षण रुककर हरीश बाबू बोले, प्रेमचंद जी एक श्रेष्ठ कहानीकार थे। उनकी हर कहानी में कोई न कोई सच्चाई छिपी रहती है, साथ ही उससे नसीहत भी मिलती है। मुंशी जी ने कुल लगभग सवा दो सौ कहानियाँ लिखी। उनकी कहानियाँ जमाना, विशाल भारत, माधुरी, जागरण, माया, हंस, चांद, सरस्वती आदि पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई थी। अब उनकी सारी कहानियाँ मानसरोवर शीर्षक पुस्तक में संकलित है। मानसरोवर के आठ भाग है। दुनिया का सबसे अनमोल रत्न उनकी सबसे पहली कहानी थी। यह जमाना में प्रसिद्ध हुई थी। उनकी कुछ प्रसिद्ध कहानियाँ हैं शतरंज के खिलाड़ी, कफन, पंच परमेश्वर, नमक का दरोगा, पूस की रात, बूढ़ी काकी, प्रायश्चित, रियासत का दीवान, सवा सेर गेहूँ, दो बैलों की कथा, हार की जीत, आत्माराम, गुल्ली डंडा और बड़े घर की बेटी आदि। रमेश बोला, बाबूजी, हमें प्रेमचंद की कोई कहानी सुना दीजिए ना। नहीं, हरीश बाबू बोले, मैं कहानी नहीं सुनाऊंगा। सुनूंगा। तुम में से हर एक इन कहानियों में से कोई एक कहानी पढ़े।
फिर किसी दिन मैं तुम लोगों से वह कहानी सुनूँगा। बोलो, बात मंजूर? मंजूर। सभी बच्चे एक साथ बोल उठे। अच्छा, अब चलकर खाना खाओ। कल तुम्हें मुंशी जी के उपन्यासों के बारे में बताऊंगा। प्रकरण आठवां, उपन्यासकार प्रेमचंद। अगले दिन हरीश बाबू ने बच्चों को बताया, मुंशी प्रेमचंद के कुल सत्रह उपन्यास लिखे। अठारहवां उपन्यास अधूरा ही रह गया। उनके अधिकांश उपन्यास पहले पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए। कुछ उपन्यास लिखे पहले उर्दू में गए, किंतु छपे पहले हिंदी में। सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि तीनों ऐसे ही उपन्यास है। कायाकल्प उनका पहला उपन्यास है जो मूल रूप से हिंदी में लिखा गया। इनके अतिरिक्त मुंशी जी के अन्य उपन्यास है देवस्थान रहस्य, प्रेमा, कृष्णा, रूठी रानी, वरदान, निर्मला, प्रतिज्ञा, गबन, कर्मभूमि, गोदान। मंगलसूत्र अपूर्ण रहा। इसका प्रकाशन मुंशी जी के निधन के कई वर्ष बाद 1948 में हुआ। इस उपन्यास को बाद में मुंशी जी के सुपुत्र अमृत राय ने पूरा किया। इसका प्रकाशन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। मुंशी जी का पहला उपन्यास उर्दू में लिखा गया था, वह था असरार मुआबिद। इसका प्रकाशन आवाज़ खल्क नामक साप्ताहिक में 8 फरवरी 1903 से 1 फरवरी 1905 तक हुआ। देवस्थान रहस्य इसी उपन्यास का हिंदी रूपांतर है। प्रेमा उर्दू उपन्यास हम खुरमा व हम सबब का हिंदी रूपांतर है। इसी प्रकार वरदान उपन्यास जलवए इसार का रंगभूमि, चौगान हस्ती का और सेवा सदन उपन्यास बाजार हुस्न का हिंदी रूपांतर है। हिंदी में उपन्यास मुंशी जी से पहले भी लिखे जाते थे, पर वे अधिकतर एयारी के या तिलस्म के उपन्यास होते थे। स्वयं मुंशी जी ने बचपन में ऐसे कई उपन्यास पढ़े थे। उन उपन्यासों से पाठक का मनोरंजन तो होता था, पर वे उपन्यास वास्तविकता से दूर थे। मुंशी जी ने हिंदी उपन्यास को नई दिशा दी, उसमें जीवन के सच्चे चित्र दिए, सामाजिक और राजनीतिक समस्याओं का वर्णन किया। किसी उपन्यास में जमींदारों के जुल्म का वर्णन है तो किसी में विदेशी सरकार के जुल्मों का। उन्होंने विधवा विवाह की समस्या पर भी उपन्यास लिखा। गरीब मजदूर और किसानों की दयनीय दशा का भी चित्रण किया। अछूत समस्या, जाति प्रथा आदि के विरुद्ध भी आवाज़ उठाई। गरज यह कि उन्होंने अपने उपन्यासों के द्वारा समाज को जगाने का सफल प्रयास किया।
उनकी सी भाषा विरले ही लेखक की होती है। हिंदी में तो अभी उनकी टक्कर का उपन्यासकार हुआ ही नहीं, तभी तो उन्हें उपन्यास सम्राट कहा जाता है। रमेश ने कहा, हाँ तुम ठीक कहते हो। इतना कहकर हरीश बाबू कुछ मुस्कुराए, फिर बोले, रमेश, उपन्यास सम्राट कहकर तुमने प्रेमचंद के जीवन की एक घटना की याद दिला दी। एक बार मुंशी जी बम्बई से दिल्ली आए। उन्हें जैनेन्द्र जी के यहाँ जाना था। जैनेन्द्र जी को उनके आगमन की कोई सूचना नहीं थी। उनके यहाँ लाला भगवान दीन और सुंदरलाल जी भी थे। सुबह का समय था। मुंशी जी जैनेन्द्र जी के यहाँ पैदल ही जा पहुँचे। लोगों का आश्चर्य हुआ। जैनेन्द्र जी ने कहा, आश्चर्य है, न तार न चिट्ठी, पहले से कुछ खबर तो दी होती। इस तरह तो आपको बड़ी तकलीफ हुई होगी। प्रेमचंद जी बोले, तार की क्या ज़रूरत थी? बारह आने पैसे कोई फालतू है? सोचा तुम्हारा मकान मिल ही जाएगा, सो बारह आने बचाओ क्यों ना। जैनेन्द्र जी हंसे और बोले, तीस पर आप हैं सम्राट। वास्तव में मुंशी प्रेमचंद हमारे ऐसे ही सम्राट थे जो जीवन भर गरीबी से लड़ते रहे, लेकिन उन्होंने हिंदी के भंडार को दिव्य रत्नों से भर दिया। यों तो उनके सभी उपन्यासों को सम्मान मिला, किंतु गबन और गोदान सबसे अधिक लोकप्रिय हुए। गोदान तो हिंदी का बेजोड़ उपन्यास है। मुंशी जी सीधी सादी भाषा लिखने में माहिर थे। छोटे छोटे वाक्य, यहाँ वहाँ व्यंग के छींटे, यह कमाल मुंशी जी की कलम को ही हासिल था। प्रकरण नौवा, मुंशी प्रेमचंद अमर है। संध्या का समय था। रोज की तरह हरीश बाबू लान में बैठे थे। उनके अगल बगल चारों बच्चे बैठे थे। हरीश जी आज कुछ उदास थे। उन्होंने कहना शुरू किया, मुंशी प्रेमचंद ने जीवन भर संघर्ष किया। वह भाग्य के भरोसे बैठने वाले व्यक्ति नहीं थे। कर्म में विश्वास रखते थे। आर्थिक कठिनाइयाँ हर समय उनके सामने मुंह बाए खड़ी रही, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। आराम उनके लिए हराम था। उनकी लेखनी कभी रुकी नहीं, उनका व्यक्ति कभी झुका नहीं। इस सब का असर उनके स्वास्थ्य पर पड़ना ही था। वह बीमार रहने लगे, फिर भी प्रेस का सारा कामकाज देखते। बीमारी के दौरान में भी उन्होंने लेखन नहीं छोड़ा। नियमित रूप से कुछ न कुछ अवश्य लिखते। आखिर एक दिन चारपाई पकड़ ली। बीमारी धीरे धीरे बढ़ती गई। एक दिन उन्हें खून की उल्टी हुई। मुंशी प्रेमचंद ने अपनी पत्नी से कहा, रानी अब मैं चला। शिवरानी जी की आंखें भर आई। मुंशी जी के मुंह पर हाथ रखकर बोली, ऐसी बात मुंह से न निकालो, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। प्रेमचंद मुस्कुराए, बोले, जिसके मुंह से इतना खून गिरे क्या उसके जीने की भी कोई उम्मीद की जा सकती है? उस दिन के बाद प्रेमचंद की बेचैनी बढ़ती ही गई। साथ ही जलोदर का रोग भी उन्हें हो गया। ऐसी हालत में भी मुंशी जी ने उपन्यास लिखना नहीं छोड़ा। उन दिनों वह मंगलसूत्र लिख रहे थे। दुर्भाग्य से वह इसे पूरा न कर सके। एक माह बाद प्रेमचंद को खून की दूसरी उल्टी हुई। इस बार तो जैसे शरीर की जान ही निकल गई। हाथ पैर एकदम शिथिल हो गए। उठने बैठने की ताकत भी नहीं रही। उन दिनों प्रेमचंद जी के उपन्यास गोदान की बहुत चर्चा थी। बीमारी की खबर भी साहित्यिक क्षेत्र में फैल चुकी थी। अनेक प्रसिद्ध साहित्यकार मुंशी जी को देखने आते रहते थे। एक दिन प्रसिद्ध कवि पंडित राम नरेश त्रिपाठी प्रेमचंद जी को देखने गए। उनका एक इरादा था, यदि मुंशी जी चल फिर सके तो उन्हें सुल्तानपुर ले जाया जाए। वहाँ की आब हवा उनको माफिक रहेगी, ऐसा त्रिपाठी जी का विचार था। पर उन्होंने देखा कि मुंशी जी तो करवट भी नहीं बदल सकते थे, वह कुछ न कह सके। त्रिपाठी जी को देखकर मुंशी जी ने धीरे से कहा, किनारे लग चुका हूँ, पता नहीं कब नाव छोड़ दूँ। इसके बाद उन्होंने एक शेर पढ़ा। मुंशी जी उन दिनों इस शेर को अक्सर कहा करते थे, दरो दीवार पे हसरत से नज़र करते हैं, खुश रहो अहले वतन, हम तो सफ़र करते हैं। डॉक्टरों ने मुंशी जी को बोलना मना कर रखा था। आए उनके मित्र दयानारायण निगम। मुंशी जी उनसे लगातार बात करते रहे। दयानारायण जी ने भी उनसे बोलने के लिए मना किया। इस पर मुंशी जी ने कहा, दोबारा मुलाकात की उम्मीद नहीं, वरना तुम्हारा कहना न टालता। महाकवि प्रसाद भी मुंशी जी को देखने गए थे। प्रसिद्ध उपन्यासकार जैनेन्द्र जी तो वहाँ काफ़ी समय तक रहे। दरअसल जैनेन्द्र जी पर मुंशी जी का बहुत स्नेह था। उन दिनों निराला जी की गोतिका मुंशी जी के प्रेस में ही छप रही थी। वह भी मुंशी जी को देखने गए। साथ में प्रसिद्ध आलोचक नंद दुलारे वाजपेयी भी थे। निराला जी ने प्रेमचंद जी की दशा देखी तो तिल मिलाकर रह गए। उन्होंने बाद में अपने विचार कुछ इस प्रकार प्रकट किए, कितने दुख की बात है, हिंदी के पत्रों में हम राजनीतिक नेताओं के मामूली बुखार का तापमान प्रतिदिन पढ़ते हैं। उनमें श्री प्रेमचंद की हिंदी का महान उपकार करने वाले प्रेमचंद जी की अवस्था की साप्ताहिक खबर भी हमें पढ़ने को नहीं मिलती। दुख की नहीं, यह लज्जा की बात है। हिंदी भाषियों के लिए मर जाने की बात है। उन्होंने अपने साहित्य को कोई ऐसी दशा नहीं होने दी कि वे हंसते हुए जीते और आशीर्वाद देते हुए मरते। सभी बच्चे हरीश बाबू की बातें बड़ी गंभीरता से सुन रहे थे।
हठात उनकी निगाह नीता पर गई। नीता की आंखों से आंसू बह रहे थे। हरीश बाबू ने कहा, नीता, क्या बात है बेटी? नीता ने झटपट आंसू पोंछ लिए, बोली, कुछ नहीं बाबूजी, निराला जी ने ठीक ही कहा था। हरीश बाबू मन ही मन अपनी बिटिया की समझ पर प्रसन्न हुए। कुछ देर रुककर उन्होंने आगे कहा, 1936 अक्टूबर का महीना, तारीख आठ, सुबह का समय। मुंशी जी कुल्ला करना चाहते थे, कर नहीं पाए, दांत भींच गए। कुछ क्षण में ही उनके प्राण पखेरु उड़ गए। लम्ही खबर पहुंची, बिरादरी वाले एकत्र हुए। उपन्यास सम्राट की शव यात्रा चली। कुल पंद्रह बीस आदमी साथ थे। किसी राहगीर ने पूछा, कौन था? कोई मास्टर था, दूसरे ने जवाब दिया। इतना कहकर हरीश बाबू ने गहरी सांस ली। फिर बोले, वे लोग उन्हें साधारण व्यक्ति समझते थे, नहीं जानते कि वह एक सम्राट थे। अनेक सम्राट समय के साथ भुला दिए गए, पर वह एक ऐसे सम्राट थे जिन्हें कभी नहीं भुलाया जा सकता। जब तक हिंदी भाषा है, उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद अमर है। अस्तु।